नमस्कार, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि क्यों बनाएं इष्ट देव, कैसे पहचानें इष्ट देव को और कुछ ध्यान रखने वाली बातों के बारे में। वैसे तो कोई भी व्यक्ति अपनी इच्छा और श्रद्धा के अनुसार किसी भी देवी या देवता की पूजा कर सकता है, लेकिन अपने इष्ट देव की पूजा करना विशेष रूप से महत्वपूर्ण माना जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इष्ट देव की पूजा करने से व्यक्ति को अच्छे और शुभ फलों की प्राप्ति होती है। व्यक्ति जीवन में उन्नति कर सकता है और मनोवांछित फल प्राप्त होते हैं। कोई भी ज्ञान आपको बिना इष्ट देव की कृपा से आपको कुछ नहीं सिखा सकता। कोई भी शक्ति आपको बिना अपने इष्ट देव की कृपा के आध्यात्मिक एवं धनवान नहीं बना सकती। आपको सिखाने वाली और प्रगति की राह पर ले जाने वाली शक्ति और कोई नहीं, सिर्फ आपकी आत्मा एवं उस आत्मा में बसने वाले आपके इष्ट देव ही हैं। हर इंसान को जीवन में संघर्ष करना पड़ता है। संघर्ष में हम सक्षम बने रहे, सहनशील बने रहें, धैर्यशील बने रहें, इसके लिए हमें एक आध्यात्मिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है। वह ऊर्जा हमें ध्यान से, योग से, मंत्रों से और अपने इष्ट देव की आराधना से मिलती है। अब इष्ट देव की कैसे पहचान करें? इष्ट देव का अर्थ है अपनी पसंद का देवता। हर किसी का मन किसी एक देवी या देवता की ओर सबसे ज़्यादा आकर्षित होता है और ऐसा बचपन से ही होता है कि किसी ना किसी भगवान के प्रति आपका झुकाव हो। संकट का समय हो या खुशी के पल हो, जब आप हृदय भाव से अपने मन की आवाज़ सुनकर जिस भगवान को आप याद करते हैं वही आपके इष्ट देव हैं। वो भगवान कोई भी हो सकते हैं। किसी को भोलेनाथ प्रिय हैं तो किसी को श्री हरि का साथ अच्छा लगता है, कोई हनुमान जी को बहुत मानते हैं, कोई माता रानी के भक्त होते हैं। तो अपनी अपनी श्रद्धा के अनुसार किसी ना किसी भगवान के प्रति हर किसी का झुकाव होता है। तो आपका अपने आप जिस भगवान के प्रति झुकाव हो वो ही आपके इष्ट देव हैं। इष्ट देव वो होते हैं जिनको आप सभी भगवानों में से सबसे ज़्यादा मानते हैं। पर ऐसा ना हो कि कोई एक आपके इष्ट देव हैं, दूसरे के प्रति द्वेष रखें, ऐसा बिल्कुल ना करें। अगर आप भगवान विष्णु के भक्त हैं तो बहुत अच्छा है, आपको जितनी उनकी भक्ति करनी है करें, पर भगवान शिव के प्रति द्वेष बिल्कुल ना रखें, उनकी भी पूजा करें। अलग-अलग ग्रहों की समस्या के लिए भी अलग-अलग देवी देवताओं की पूजा की जा सकती है।
जैसे सूर्य के लिए सूर्य की उपासना करें या गायत्री मंत्र की साधना करें, चंद्रमा के लिए भगवान शिव की उपासना, मंगल के लिए कुमार कार्तिकेय या हनुमान जी की उपासना करें, बुध के लिए माँ दुर्गा की या गणेश जी की उपासना करें, बृहस्पति के लिए श्री हरि की उपासना करें, शुक्र के लिए माँ लक्ष्मी या माँ गौरी की उपासना करें, शनि के लिए श्री कृष्ण या भगवान शिव की उपासना करें, राहु के लिए भैरव बाबा की उपासना कर सकते हैं, केतु के लिए भगवान गणेश की उपासना कर सकते हैं। या विशेष समस्याओं के लिए भी आप अलग-अलग देवी देवताओं की उपासना कर सकते हैं। जैसे मानसिक समस्याओं के लिए शिव जी की उपासना करें, शारीरिक दर्द और चोट चपेट की समस्या के लिए हनुमान जी की उपासना कर सकते हैं, शीघ्र विवाह के लिए पुरुष माँ दुर्गा की उपासना करें और स्त्रियां भगवान शिव की उपासना करें, बाधाओं के नाश के लिए भगवान गणेश की पूजा करें, धन के लिए माँ लक्ष्मी की उपासना करें, मुक्ति, मोक्ष या आध्यात्मिक उपलब्धि के लिए श्री कृष्ण या महादेव की उपासना करें। अगर आपकी कोई समस्या नहीं भी है तब भी आप दूसरे भगवान की पूजा करें। उनके सामने जब भी जाएं उनसे ये ही मांगें कि मेरे जो इष्ट देव हैं उनकी भक्ति में मैं रमा रहूं, ऐसी मुझे शक्ति दें, ऐसा मुझे आशीर्वाद दें। आपके सारे काम बनते रहेंगे, आपको कुछ भी मांगने की ज़रूरत नहीं है। पूजा आपको हर किसी की करनी है, उनसे यही मांगे कि मेरे इष्ट देव के प्रति मेरी भक्ति बढ़ती जाए और अपने इष्ट देव से सब कुछ मांगे तो आपको सब कुछ मिलेगा। दूसरे भगवान के प्रति आपको द्वेष बिल्कुल नहीं रखना है। कुछ और बातों का ध्यान रखें। इष्ट देव की पूजा हर रोज़ करनी चाहिए। अगर आप अशुद्ध हैं तो भी मानसिक रूप से उनकी पूजा ज़रूर करनी चाहिए, उनका आशीर्वाद ज़रूर लेना चाहिए। ध्यान रखें कि इष्ट का ध्यान जप का समय निश्चित होना चाहिए, अर्थात यदि आप सुबह सात बजे जप ध्यान करते हैं तो रोज़ उसी समय ध्यान करें, अपनी सुविधा अनुसार समय ना बदलें। विशेष अवसर पर इष्ट पूजन के बाद ही कार्य प्रारंभ करना चाहिए। तो अपना इष्ट देव ज़रूर बनाएं, जो भी आपकी आत्मा, आपका मन, आपका हृदय कहे। शास्त्रों में भी कहा गया है कि इंसान को किसी ना किसी भगवान को अपना इष्ट देव ज़रूर मानना चाहिए। संकट में हमेशा अपने इष्ट देव को ही याद करें ताकि आपकी प्रार्थना भटके नहीं और पूजा का फल प्राप्त हो सके। आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।